नमस्कार दोस्तों, welcome to swingtrade. आज की वीडियो में हम बात करेंगे meghmani organics के बारे में बात करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पर नया है चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को भी बटन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ आपको जरूर बताना चाहूँगा, यहाँ पे आके ये वीडियो जरूर देख सकते हैं। आज के दिन में जो हीरो मोटोकॉर्प के बारे में जो पैनिक हो रहा है, जो आईटी डिपार्टमेंट में रेड किया है, उसका न्यूज़ के बारे में डिटेल समझाया हुआ है उसके बारे में, और दोनों स्टॉक में आइसर मोटर और हीरो मोटोकॉर्प दोनों में से कौन सा स्टॉक हमारे लिए पोर्टफोलियो के लिए सही रहेगा उसके बारे में भी बात किया हुआ है और टेक्निकल टारगेट्स भी बताया हुआ है फ्रेंड्स। ठीक है, अभी चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे देखते हैं ये जो meghmani organics है, ये जो कंपनी है 1986 को स्टार्ट हुआ है और यहाँ पे इनकॉर्पोरेटेड हुआ है। पहले गुजरात इंडस्ट्रीज के नाम पे नाम पे ये कंपनी था, उसके बाद में 1995 को इनकॉर्पोरेटेड हुआ है meghmani organics के नाम पे। यहाँ पे कंपनी जो है 2600 करोड़ का मार्केट कैप है। स्टॉक का पी अभी जो चल रहा है 11 का पी पे स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है। यहाँ पे आरओसी के बारे में अगर बात करेंगे 18% का आरओसी है और कंपनी के ऊपर जो डेट है ना 0.33% का डेट है। यहाँ पे कंपनी का स्टॉक का जो ऑल टाइम हाई है 150 है, स्टॉक अभी ट्रेडिंग हो रहा है 103 पे और प्रमोटर प्लेज भी जीरो है। नेक्स्ट टू अगर कंपनी का डिटेल्स हम चेक करेंगे फ्रेंड्स, और कंपनी जो जिस फील्ड में है तो यहाँ पे कंपनी का जो बिजनेस है मेनली दो सेगमेंट है। यहाँ पे एग्रो केमिकल्स है, उसके साथ में पिगमेंट्स में। अगर एग्रो केमिकल्स में जाके देखते हैं कंपनी का एग्रो केमिकल्स जो है यहाँ पे तीनों फील्ड में, यहाँ पे एक क्रॉप प्रोटेक्शन है, क्रॉप प्रोटेक्शन यहाँ पे क्रॉप प्रोटेक्शन प्रोडक्ट बनाते हैं, उसके साथ में वेटनरी पेस्टिसाइड बनाते हैं, तो उसके साथ में यहाँ पे हाउस होल्ड का household and public health segment में भी काम करते हैं। उसके बाद में अगर हम यहाँ पे आके चेक करते हैं पिगमेंट सेगमेंट में, तो यहाँ पे प्रिंटिंग का इंक भी बनाते हैं, उसके साथ में कोटिंग्स बनाते हैं, उसके साथ में प्लास्टिक्स का डिजाइन वगैरह भी बनाते हैं। तो यहाँ पे कंपनी के बारे में अगर बात करेंगे तो यहाँ पे जो कंपनी का जो सेगमेंट है यहाँ पे प्रॉफिट किस हिसाब से आ रहा है। कंपनी एक स्मॉल कैप कंपनी है, 2600 करोड़ का मार्केट कैप है। उसके साथ में अगर हम देखते हैं कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में अगर हम बात करेंगे, यहाँ पे जून के क्वार्टर में अगर सेल्स में देखते हैं 299 करोड़ का सेल्स देखने को मिला था। तो अभी अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे दिसंबर 2021 को सिक्स सिक्स फोर्टी करोड़ का सेल्स देखने को मिल रहा है। सेल्स में तो बढ़िया सा इंप्रूवमेंट दिन को दिन नजर आ रहा है, हर एक क्वार्टर में इंप्रूवमेंट नजर आ रहा है। तो नेक्स्ट तो अगर नेट प्रॉफिट के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे 29 करोड़ का नेट प्रॉफिट था जून 2020 को। इस हिसाब से अभी अगर देखते हैं यहाँ पे 68 करोड़ का नेट प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। नेट प्रॉफिट में भी बढ़िया सा इंप्रूवमेंट नजर आ रहा है।
अगर लास्ट चार क्वार्टर का अगर हम नेट प्रॉफिट के बारे में बात करेंगे 238 करोड़ का नेट प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट तो अगर हम यहाँ सेल्स के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे 2150 करोड़ का सेल्स देखने को मिला है। सेल्स भी बढ़िया से सेल्स देखने को मिल रहा है। अगर हम यहाँ पे बैलेंस शीट में जाके देखते हैं, यहाँ पे रिजर्व में 1246 करोड़ का रिजर्व देखने को मिल रहा है। तो प्रमोटर होल्डिंग के बारे में अगर बात करेंगे 49 परसेंटेज का प्रमोटर के पास में होल्डिंग है और एफआई के पास में 1.25 परसेंटेज का होल्डिंग है और पब्लिक के पास में 49 परसेंटेज का होल्डिंग है। तो यहाँ पे बीएलएस फाइनेंस के पास में 1.8 परसेंटेज का होल्डिंग है और गड़िया नवीन विश्वनाथ जी के पास में यहाँ पे 1.26 परसेंटेज का होल्डिंग है। तो यहाँ पे एफआई का इतना ज़्यादा हिस्सेदारी नहीं है, उसके साथ में डीआई का भी इतना ज़्यादा हिस्सेदारी नहीं है क्योंकि स्मॉल कैप कंपनी है। तो यहाँ पे अगर हम बात करेंगे चार्ट पैटर्न के बारे में, फ्रेंड्स ये चार्ट में तो एक नेगेटिव इम्पैक्ट जरूर नजर आएगा, क्योंकि ये अगर आप देखेंगे स्टॉक में, देखिए स्टॉक का ट्रेंड ऐसे बन चुका है, ठीक है। उसके बाद में रिवर्सल जरूर नजर आया है, तो रिवर्सल आने के बाद में लेकिन रिवर्सल सस्टेन नहीं कर पाया। जैसे Stock market में करेक्शन हुआ, अगर आप एक चीज़ नोटिस करेंगे तो यहाँ पे रिवर्सल तो जरूर आया था, लेकिन उसके बाद में यहाँ पे फिर से यहाँ पे सस्टेन नहीं कर पाया। जैसे जैन को अगर देखेंगे तो यहाँ पे गिरावट नजर आ रहा है। अभी काफ़ी मंथ्स में भी मार्केट में भी करेक्शन है, तो इस हिसाब से ये स्टॉक में भी करेक्शन देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो लास्ट अगर आप एक चीज़ नोटिस करेंगे, लास्ट देखिए मार्केट जब से करेक्शन हुआ ये स्टॉक तब से करेक्शन पे चल रहा है। अगर आप देखेंगे यहाँ पे लास्ट अक्टूबर से मार्केट में करेक्शन है। निफ्टी को अगर आप जज करेंगे, निफ्टी निफ्टी को अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी भी एक बार देख लेते हैं जरूर। यहाँ पे देखिए लास्ट अक्टूबर से ये स्टॉक यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी में हमारा करेक्शन चल रहा है, ठीक है, लास्ट अक्टूबर से। तो इसमें भी अगर हम देखेंगे मेघवानी में सेम टू सेम वही अक्टूबर से ही करेक्शन चल रहा है। यहाँ पे देखिए अक्टूबर से ही करेक्शन चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे स्मॉल कैप स्टॉक है तो इसीलिए यहाँ पे करेक्शन चल रहा है। लेकिन अगर इसी किसी के पोर्टफोलियो में तो उनको आगे के लिए क्या करके चलना चाहिए फ्रेंड्स। यहाँ पे अगर हमने बात किया फाइनेंशियली, अगर हमने यहाँ पे देखा तो फाइनेंशियली कंपनी में कोई प्रॉब्लम नजर नहीं आ रहा है। कंपनी प्रॉफिटेबल है, बहुत बढ़िया से प्रॉफिट भी इंप्रूव हो रहा है, उसके साथ में सेल्स भी बहुत बढ़िया से इंप्रूव हो रहा है और प्रमोटर का होल्डिंग भी स्ट्रॉन्ग हैंड्स में है। प्रमोटर के पास में होल्डिंग भी बढ़िया है, 49% का होल्डिंग है। उसके साथ में कंपनी एक स्मॉल कैप कंपनी है, यहाँ पे आगे आने वाले टाइम से बहुत बढ़िया सा ग्रोथ नजर आ सकता है जी, क्योंकि कंपनी जिस फील्ड में काम कर रहा है वो फील्ड में बहुत बढ़िया सा अपॉर्चुनिटी भी है। तो इस हिसाब से अगर किसी को ये पोर्टफोलियो में लेना है, स्मॉल कैप स्टॉक है, थोड़ा सा रिस्क लेकर अगर आप चल सकते हैं तो यहाँ पे ये जो लेवल है, ये जो ये लेवल पे आप एंट्री लेके चल सकते हैं। ये जो लेवल है यहाँ पे देखिए इस लेवल के ऊपर आप जरूर आपको नज़र रखना है, जो कि 90 के लेवल है। अगर आप इस लेवल पे अगर आपको मिलता है स्टॉक तो यहाँ पे आप बिल्कुल आप लेके चल सकते हैं, बेफिक्र लेके चल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन आपको टारगेट कौन से टारगेट के लिए लेके चलना है, तो यहाँ से अगर आप लेंगे तो ये जो टारगेट है ना, ये टारगेट के लिए आप लेके चल सकते हैं। लॉन्ग टर्म में एक बढ़िया सा वेल्थ आपको बना के दे सकता है। लेकिन अगर आप मिड टर्म का टारगेट रखते हैं तो मिड टर्म का टारगेट के लिए आपको इस टारगेट को इंटैक्ट रखना पड़ेगा, जो कि 125 का टारगेट है, ठीक है। तो अगर एक साल के लिए अगर आप ये स्टॉक में पोजीशन बना के चलेंगे इस लेवल से लेके 90 के लेवल से और यहाँ तक का लेवल तक का, जो कि 141 का लेवल तक, आपको 57% का गेन मिल सकता है। लेकिन अगर आप सोचेंगे कि शॉर्ट टर्म में एक अच्छा सा मुनाफा आपको लेना है तो आपको ये लेवल टारगेट करना पड़ेगा, जो कि 125 का लेवल पे आपको प्रॉफिट बुकिंग करना पड़ेगा। तो वहाँ तक का अगर हम टारगेट देखते हैं तो यहाँ से लेके वहाँ तक का टारगेट के लिए आपको 38% का गेन मिल सकता है। फ्रेंड्स, अगर आपको 6 मंथ्स से 8 मंथ्स के बीच में अगर आपको 38% का गेन मिलता है तो बहुत बढ़िया है, क्योंकि Stock Market में अगर आप 40% 30% अगर गेन ले लेते हैं एक साल में, आपका पोर्टफोलियो इजीली एक ढाई साल में पोर्टफोलियो 100% का गेन बन सकता है। ये कोई इम्पॉसिबल चीज़ नहीं है, पॉसिबल है, क्योंकि Stock Market में बहुत अच्छा पैसे भी बनता है। जो इंट्राडे करते हैं वो तो बनाते ही हैं, अगर वो प्रोफेशन में है, अगर बराबर ये करके कर रहे हैं, रिस्क रिवार्ड रेशियो कैलकुलेशन करके कर रहे हैं, वो तो कमा रहे हैं। लेकिन उसके साथ में हम अगर swingtrade में, ठीक है, swingtrade में 30% गेन करना इतना बड़ा डिफिकल्ट नहीं है, क्योंकि आप अगर सोचिए कोई भी स्टॉक में अगर आप हर महीने में 3-4% का गेन ले लेते हैं फिर भी आपको 48% का गेन मिल रहा है। लेकिन हम वो चीज़ का एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं, क्योंकि हम हर एक मंथ का टारगेट लेके प्रॉफिट बुकिंग कर नहीं कर रहे हैं। मैं हमेशा कोई भी स्टॉक को सिलेक्ट करता हूँ, वो स्टॉक में पोटेंशियल देखता हूँ, थर्टी टू फोर्टी परसेंट का पोटेंशियल अगर आता है तो वही स्टॉक हम सिलेक्शन करेंगे, एक ही ट्रेड लेंगे। एक ही ट्रेड में अगर 30% का गेन मिल जाता है हमें, अगर एक साल में मिल जाता है या तो फिर 6 मंथ्स में मिल जाता है, बहुत अच्छा पैसा बनता है फ्रेंड्स, ठीक है। अगर ऐसा कोई 3-4 स्टॉक अगर आपके पोर्टफोलियो में अगर एक डेढ़ साल के लिए रह भी जाए तो भी मेरे हिसाब से कोई गम नहीं है, क्योंकि आप अगर हर एक स्टॉक को अगर ट्रैक करेंगे कि आपको 40% रिटर्न देगा, ऐसा कभी होता नहीं है, ठीक है। और कोई कोई स्टॉक तो आपको 6 मंथ्स में आपको 30% 40% का गेन दे देगा, लेकिन कोई कोई एक एक स्टॉक आपके पोर्टफोलियो में रह जाएगा 2 साल तक, 1.5 साल तक आपको 40% का गेन भी नहीं मिलेगा, लेकिन ओवरऑल आपका पोर्टफोलियो का गेन जो है थर्टी टू फोर्टी परसेंट रह जाएगा। ये मैं अपना पुराना एक्सपीरियंस का बेस पे आपको बता रहा हूँ, ठीक है। आपको बिल्कुल पैनिक करने की जरूरत नहीं है। फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग स्टॉक को आपको Stock Market में चूज करना है, वही स्टॉक को अपना पोर्टफोलियो में लेके चलना है, थर्टी टू फोर्टी परसेंट का गेन लेना है। अगर आप रिस्क नहीं लेना चाहते हैं तो आपके लिए सबसे बेहतरीन है आप ब्लू चिप स्टॉक को टारगेट कीजिए। आप बोलेंगे कि ब्लू चिप स्टॉक कौन सा है आप बताओ, तो आप यहाँ पे आइए ना, यहाँ पे मैंने वीडियो बना के बताया हूँ, यहाँ पे 5 ब्लू चिप, ब्लू चिप स्टॉक बताया हूँ, उसके साथ में 5 स्मॉल कैप स्टॉक भी बताया हूँ। तो आप अपना रिस्क के हिसाब से आप ब्लू चिप स्टॉक को सिलेक्ट कीजिए। बहुत सारा ब्लू चिप स्टॉक है जो कि बहुत बढ़िया बढ़िया वैल्यूएशन पे मिल रहा है। यहाँ पे मैंने बताया हूँ ना, आबट इंडिया है, रिलैक्सो है, हनी ऑयल है, ये क्या क्या स्टॉक है, उसके साथ में नेस्ले है, हिंदुस्तान यूनिलीवर है, बहुत सारा स्टॉक है, ठीक है। लेकिन आप अपना रिस्क रिवार्ड के हिसाब से लीजिए कोई भी स्टॉक में पोजीशन बना रहे हैं, क्योंकि स्मॉल कैप स्टॉक में आप बाय करने के बाद में कुछ भी रिएक्ट कर सकता है। स्टॉक में पाँच परसेंट दस परसेंट तक का गिरावट आ सकता है, बीस परसेंट तक आ सकता है, इसमें कोई भी इम्पॉसिबल नहीं है। Stock market में सब पॉसिबल है, ठीक है। आपका रिस्क रिवार्ड रेशियो आप देख लीजिए, उसी हिसाब से एक अच्छा सा स्टॉक को सिलेक्शन कीजिए और उसको होल्ड करके रखिए, बढ़िया पैसा आपका बनेगा। और यहाँ पे इंट्राडे एफ का चक्कर में अगर आप रहेंगे तो आपका पोर्टफोलियो साफ हो जाएगा। ये एक चीज़ आपको मैं बताना चाह रहा हूँ। अगर आप सीख समझ के करेंगे तो गेन ले सकते हैं, लेकिन अगर सीख समझ के अगर इंट्राडे में नहीं करेंगे, अगर ऐसे ही घुस जाएंगे तो आपका पोर्टफोलियो बिल्कुल साफ हो सकता है। अगर आप मेरे साथ में पर्सनली कनेक्ट होना चाहते हैं तो यहाँ पे व्हाट्सएप का नंबर दिया हुआ है, इस नंबर पे आप मेरे साथ में पर्सनली कनेक्ट हो सकते हैं। तो वीडियो अगर आपको पसंद आया, वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नया एक वीडियो के साथ में।